Electrical Easy में आपका फिर से स्वागत है। आज मैं बात करने वाला हूँ commutation के बारे में। ये डीसी जनरेटर में commutation क्या होता है उसके बारे में। तो इसको समझने के लिए हम कुछ बिंदु को बारी बारी से समझते जाएंगे। पहला होता है कम्यूटेटर की घूमने की दिशा। जैसे कि हम लोग जानते हैं कि कम्यूटेटर पर ही वाइंडिंग के जो विभिन्न कॉइल होते हैं वो जुड़े होते हैं, इस प्रकार से जुड़े होते हैं। तो कम्यूटे कम्यूटेटर किस दिशा में घूम रहा है आर्मेचर के साथ, तो देखते हैं। अगर कम्यूटेटर इस इधर से इधर की तरफ भाग रहा है, इस तरफ से जा रहा है, तो आपका ही अगर ये कार्बन ब्रश है वो तो स्थिर रहता है, तो आपका जब ये इधर से इधर मूव करेगा राइट टू लेफ्ट साइड में, तो आपका कभी तीन गुजरेगा, फिर ये इंसुलेशन गुजरेगा, फिर चार गुजरेगा, फिर इंसुलेशन गुजरेगा, फिर पाँच गुजरेगा, फिर इंसुलेशन गुजरेगा। इस प्रकार से ये आपको कम्यूटेटर की स्थिति, कम्यूटेटर सेगमेंट की स्थिति बदलती जाएगी। तीन आएगा, फिर चार आएगा गुजरेगा, फिर पाँच गुजरेगा, फिर छः गुजरेगा, फिर सात गुजरेगा, फिर आठ गुजरेगा। इस तरह से वो गुजरते जाएगा और लास्ट में आके फिर से वन से स्टार्ट होगा। मतलब रिपीटेशन इस तरह की चलती रहेगी। ठीक है, जैसे कि चूँकि कम्यूटेटर एक चूँकि गोल शेप में होता है, आप जानते हैं रिंग शेप में होता है, तो रिंग हुआ तो आपका गोल शेप में हुआ, तो अगर एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, अगर मानिए आठ सेगमेंट है, तो फिर आठ में आने के बाद फिर एक से शुरू होगा। ये कंटिन्यू प्रोसेस चलता रहेगा। ठीक है, तो बात उठता है क्या कि आपका कम्यूटेटर का घूमने की दिशा क्या है, उसका कार्बन ब्रश की स्थिति। देखिए, अब कार्बन ब्रश की स्थिति में देखते हैं क्या कि कार्बन ब्रश जो है यहाँ पे तीन प्रकार की स्थितियाँ मिलेगी। पहला, जब कम्यूटेटर इस राइट टू लेफ्ट मतलब दाएं से बाएं को घूम रहा है, तो आप देखेंगे कि हमारा एक कंडीशन में आपका कार्बन ब्रश केवल एक कम्यूटेटर सेगमेंट से टच किया हुआ है। ये देखिए तीन से टच किया हुआ है। ठीक है, लेकिन फिर उसके बाद जैसे जैसे कम्यूटेटर घूमता है तो ऐसी स्थिति आती है कि आपका कार्बन ब्रश तीन और चार दोनों से सट जाता है। ठीक है, तीन और चार दोनों से सटेगा। फिर उसके बाद फिर क्या कंडीशन आएगा, फिर उसके बाद थर्ड कंडीशन आता है कि फिर से आपका कार्बन ब्रश अब केवल चार में सटेगा, ठीक है। तो इसी तरह का प्रोसेस कंटिन्यू आपको कार्बन ब्रश के द्वारा कंटिन्यू चलता है। ये कंडीशन पहले आएगा, फिर ये कंडीशन आएगा, फिर ये कंडीशन आएगा, फिर से ये कंडीशन आएगा, फिर से ये कंड यहाँ पे चूँकि देखिए यहाँ पे जो कंडीशन है वो भी सेम कंडीशन पहले वाला में था, तो यहाँ ये कंडीशन आया, फिर ये ये कंडीशन आया, फिर आगे शिफ्ट हो गया, आगे शिफ्ट हो गया। यहाँ तीन पे था, तीन चार शॉर्ट हो गया कार्बन ब्रश से, उसके बाद चार पे चला गया, नीचे देखिए चार पे चला गया। तो इसी तरह से ये प्रोसेस चलता रहता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखना क्या है, इस सेगमेंट को कैसे कार्बन ब्रश छोड़ रहा है, फिर छोड़ते हुए वो दो कैसे दो सेगमेंट को तीन और चार को आपस में शॉर्ट करा दे रहा है। यहाँ देखिए ये सब सट रहा है, ये सब सट रहा है, और किस प्रकार से फिर आगे केवल एक सेगमेंट से सट रहा है, आगे शिफ्ट होके पहले तीन में था, अब यहाँ चार में आ गया, ठीक है। तो इस तरह से आपका कार्बन ब्रश जो है में तीन कंडीशन प्राप्त हो जाती हैं, ठीक है। अब आगे देखते हैं कार्बन ब्रश की स्थिति हो गई। कार्बन ब्रश के दाएँ और बाएँ कॉइल में करंट प्रवाह की दिशा। अब देखिए यहाँ पे, यहाँ देखिए अगर कार्बन ब्रश यहाँ है तो इसका दो हिस्सा होगा, एक दाएँ इधर होगा, एक बाएँ इधर होगा। अब दाएँ में जो कॉइल जुड़ा है देखिए तीन और चार जो है कार्बन ब्रश के तीन और चार सेगमेंट से जुड़ा हुआ कॉइल कौन सा ये वाला है। इसमें करंट का दिशा अगर एंटी क्लॉकवाइज है तो इस साइड में तीन और दो में जुड़ा हुआ जो रहेगा वो क्लॉकवाइज रहेगा। तो यहाँ पर सेम करंट यहाँ बहेगा और सेम करंट यहाँ बहेगा, लेकिन करंट की दिशा विपरीत होगी, ठीक है, बाएँ में और दाएँ में। और टोटल कार्बन ब्रश जो करंट कलेक्ट करेगा, करंट जमा करेगा, वो होगा दोनों का योग टू आई, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पे आपको करंट कार्बन ब्रश कलेक्ट करता है। ये हुआ। अब ये हमेशा याद रखिएगा, कार्बन ब्रश के बाएँ ओर का कॉइल साइड में जो पड़ रहा है, कॉइल पड़ रहा है, और कार्बन ब्रश के दाएँ ओर जो कॉइल पड़ रहा है, दोनों में करंट एक दूसरे के विपरीत दिशा में होगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे सेकेंड कंडीशन में आते हैं तो चूँकि पहले जब केवल एक सेगमेंट से आपका कार्बन ब्रश सटा था तब ये कंडीशन था, इधर आई इधर से था क्लॉकवाइज, ये था एंटी क्लॉकवाइज। लेकिन जब तीन और चार दोनों को शॉर्ट कर दिया तो तीन और चार के बीच जो कॉइल सटा हुआ है उसमें करंट नहीं बहेगा, ठीक है, नहीं बहेगा।
ठीक है, तो इस कंडीशन में क्या है, तीन चार को कार्बन ब्रश के द्वारा शॉर्ट हो, हो गया है, उसमें करंट ज़ीरो हो गया है। और थर्ड कंडीशन में क्या है, जब कार्बन ब्रश तीन चार से कॉपर सेगमेंट को शॉर्ट करने के बाद फिर थोड़ा खसका, मतलब कम्यूटेटर नाचने के कारण इसका ये जब चौथे सेगमेंट में आया, चौथे में आया, तो अब तीन और चार के बीच जो कॉइल पड़ रहा था वो तो अब बाएँ साइड में आ गया। पहले किस साइड में था, पहले यहाँ देखिए कार्बन ब्रश के दाएँ साइड में था, लेकिन अब किस साइड में है, इसके बाएँ साइड में है। तो बाएँ साइड में है तो अब बाएँ साइड में जो करंट की दिशा थी उसका रूप ले लेगा। तो पहले देखिए बाएँ साइड में इस तरह से क्लॉकवाइज था, तो अब चूँकि कॉइल कार्बन ब्रश के बाएँ साइड में आ गया है तो ये भी क्लॉकवाइज हो जाएगा, क्लॉकवाइज हो जाएगा। ठीक है, तो जब भी कॉइल जो है, कॉइल जो है अपनी पोजीशन कार्बन ब्रश के सापेक्ष चेंज करता है तो उसमें बहने वाले करंट की दिशा भी चेंज हो जाएगी। ठीक है, यही कॉइल जो था पहले आपको कार्बन ब्रश के दाएँ साइड में था तो करंट की दिशा एंटी क्लॉकवाइज थी, और वही कॉइल जो है अब कार्बन ब्रश के बाएँ साइड में आ गया तो एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन हो गई, क्लॉकवाइज डायरेक्शन हो गई इस कॉइल में। अब यही, यही जो अंतर पैदा होता है करंट में, ठीक है, शॉर्ट सर्किट से पूर्व और शॉर्ट सर्किट के समय और शॉर्ट सर्किट के बाद जो करंट के डायरेक्शन में जो चेंजेस आते हैं उसी को हम लोग commutation कहते हैं। ठीक है, commutation कहते हैं। ठीक है, और इसके कारण क्या होता है, आपका कार्बन ब्रश में चिंगारी उत्पन्न होती है। अब चिंगारी कैसे उत्पन्न होती है, ये करंट की डायरेक्शन बदलने से क्या प्रभाव होता है, इसको आगे देखेंगे। तो कॉइल में उत्पन्न होने वाला ईएमएफ, अब इसमें बात करते हैं तो समझिए कि वाइंडिंग क्या है। वाइंडिंग जो है, वाइंडिंग जो एक तरह का हम क्या कहते हैं, ये भी एक तरह का कॉइल है, इंडक्टर है, इंडक्टर है। वाइंडिंग जो होता है, वाइंडिंग का कॉइल एक तरह का इंडक्टर होता है जिसका अपना इंडक्टेंस वैल्यू एल होता है। अब चूँकि हम जानते हैं ई बराबर L D I by D T, ये D by I by D T क्या है, तो एल तो इस कॉइल का इंडक्टेंस वैल्यू हो गया। अब चूँकि यहाँ current D I by D T क्या है तो यहाँ पे करंट की मात्रा कितनी चेंज हो रही है, देख रहे हैं ना, यहाँ पे जो है, यहाँ पे देखते हैं इस डायरेक्शन में था, अब जो है ये इस डायरेक्शन में हो गया है, बिल्कुल विपरीत। तो उस कन, उसी को किसके सापेक्ष, टाइम के सापेक्ष, कम से कम यहाँ से कम्यूटेटर जो है या इस पोजीशन से इस पोजीशन में शिफ्ट होने में कुछ समय तो लिया होगा, ठीक है। तो उसको क्या कहेंगे, कम्यूटेटिंग टाइम। तो इसके बदले हम लिख सकते हैं डी टी के बदले हम क्या लिख सकते हैं, कम्यूटेटिव टी सी, टी सी मतलब सी मतलब कम्यूटेटिव, कम्यूटेटिंग टाइम। तो इसमें हम लग, लगा सकते हैं ई बराबर ई बराबर ई बराबर आपको एल डी आई के लिए टू आई लिख सकते हैं, चूँकि दो by T C commutating time.
यहाँ पर देखते हैं कि हमारा ब्रश के दाएँ साइड जो कॉइल है उसमें करंट की दिशा आई है, तो ब्रश के बाएँ साइड में जो कॉइल है उसमें करंट की दिशा विपरीत है दाएँ के सापेक्ष। तो यहाँ एंटी क्लॉकवाइज आपका करंट का दिशा है, तो यहाँ क्लॉकवाइज है। तो यहाँ पे आई है तो यहाँ माइनस आई करंट होगा। वैल्यू दोनों का समान रहेगा, लेकिन एक नेगेटिव में होगा एक पॉजिटिव में होगा। तो ओवरऑल जो आपका इस पोजीशन तीन और चार सेगमेंट में जो कॉइल है उसका जो पोजीशन चेंज होकर लास्ट में ब्रश के बाएँ साइड आ रहा है, तो करंट में जो चेंजेस हो रहा है उसको देखते हैं कैसे होता है। तो वहाँ देखेंगे कि डी आई जो प्राप्त होगा वो डिफरेंस जो प्राप्त होगा वो आई माइनस दोनों में डिफरेंस क्या होगा, तो ये हो जाएगा आई, परिवर्तन कितना हो रहा है तो आई माइनस माइनस आई, तो ये प्लस आई हो जाएगा और टोटल हो जाएगा ये टू आई। तो इसी टू आई को यहाँ पे जो आपका ईएमएफ इंड्यूस हो रहा है उसमें लागू किया गया है ई बराबर L D I by D T. D T चूँकि आपका कम्यूटेटिंग टाइम है, जो आपका इस पोजीशन से लेकर इस पोजीशन तक शिफ्ट करने में जो टाइम लग रहा है, commutation टाइम जिसको कहते हैं, उसको टीसी से डिनोट किया गया है। तो ईएमएफ जो इंड्यूस हो रहा है L D I by D T, उसको लिख सकते हैं ई बराबर एल टू आई, जो कि हमें यहाँ अभी प्राप्त हुआ है two I, two I by बटा टी सी। ठीक है, तो इस प्रकार से आपका हमको रिएक्टेंस वोल्टेज या सेल्फ इंड्यूस वोल्टेज हमको प्राप्त होता है commutation के दौरान।
रिएक्टेंस वोल्टेज क्या है, ये क्या करता है, जो अब करंट इसमें बहने वाला है इस डायरेक्शन में कंटिन्यू, ठीक है, चूँकि दाएँ से बाएँ ओर शिफ्ट हो गया है कॉइल, तो करंट जो बहने वाला है इसमें उसका ये ईएमएफ विरोध करने लगता है। ठीक है, विरोध करने लगता है, जिसके कारण क्या होता है, कार्बन ब्रश अगर, अगर इधर से इधर की ओर शिफ्ट हो रही है, मतलब तीन से चार की ओर शिफ्ट हो रही है, चार से पाँच की ओर शिफ्ट हो रही है, तो पीछे वाले सेगमेंट जहाँ से वो पोजीशन छोड़ के आगे बढ़ रही है वहाँ स्पार्किंग चिंगारी जिसको कहते हैं उत्पन्न होगा, चिंगारी उत्पन्न होगा। ठीक है, तो यही commutation के कारण जो प्रॉब्लम आती है यही होती है, चिंगारी उत्पन्न होगा, जिसके कारण क्या होता है, कम्यूटेटर में कार्बन धीरे कार्बन जमने लगता है और वो करंट आउटपुट देना कुछ समय बाद सही से संपर्क नहीं बना पाता है सेगमेंट से, और वहाँ जो कंटेक्ट रेजिस्टेंस है वो बढ़ जाती है कार्बन का। ठीक है, तो यही कार्बन, तो ओवरऑल यही प्रक्रिया होती है। मोस्ट इम्पोर्टेंट चीज़ यही है कि कम्यूटेटर की दिशा किस दिशा में घूम रहा है उसके सापेक्ष में कार्बन ब्रश की स्थितियाँ किस प्रकार से चेंज हो रही है। कार्बन ब्रश की स्थितियाँ चेंज होने के कारण, मतलब कार्बन ब्रश की स्थितियाँ वो तो स्थिर है, कम्यूटेटर सेगमेंट घूमने के कारण उसका कंटेक्ट किस प्रकार से एक सेगमेंट से दूसरे सेगमेंट में शिफ्ट होने के दौरान किस प्रकार से उसमें कितने तरह की घटनाएँ घट रही हैं, उसको समझ लेने के बाद आपको ये समझ में आ जाएगा कि हाँ किस प्रकार से आपका करेंट जो कार्बन के दाएँ साइड में पहले जिस कॉइल में जिस प्रकार से थी उसके विपरीत किस प्रकार से ये चेंज हो रही है, यहाँ दाएँ साइड में और यहाँ बाएँ साइड में। यही चेंजेस होने के कारण ही commutation की समस्याएँ उत्पन्न होती है। तो इस प्रकार से आपका commutation पॉइंट डिस्कस किया गया, आप लोग को ये समझ में आ गया होगा। आगे हम लोग देखेंगे इस, इस, इस समस्या को कैसे सॉल्व किया जाए। आप लोग का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।